आज मैं आपको दूँगा रिव्यू इस पुलबार का जो कि मुझे लगबख एक साल हो गया है यूज करते हुए तो सबसे पहले मैं आपको इसकी प्राइज बता दूँ तो ये मैंने लिया था 1500 का यहनी 1500 का और मुझे लगबख एक साल हो गया है इसको यूज करते हुए तो जो problems manifest की है और जो advantages मुझे हुए है वो मैं आज आपको इस video में बताऊंगा इसकी problems तो मैं नहीं करना लेकिन disadvantages मैं कह सकता हूँ क्योंकि अगर आप calisthetic सीखना चाहते हो तो ये pull up bar आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इसमें आप calisthetic skills बिल्कुल भी नहीं कर पा हूँ जैसे कि muscle ups और front lever, back lever, pull over और बहुत सारी calisthetic skills जो आप बार पर कर सकते हो तो अगर आप calisthetic skills सीखना चाहते हो और आप सोच रहे हो कि मैं ये वाला pull up bar purchase कर लूँ तो मैं आपको बिल्कुल भी ये recommend नहीं करूँगा क्योंकि ये बहुत ही बेगा pull up bar है अगर आप calisthetic skills सीखना चाहते हो अगर आप सोच रहे हो कि मुझे pull ups learn करनी है और अपनी pull ups को भी master करना है तो उसके लिए ये pull up bar अच्छा है क्योंकि मैं भी इसको एक साल से यूज कर रहा हूं इस पर pull ups तो बड़ी आसानी सी हो चाहती है लेकिन अगर हम सूचें कि इसको muscle ups और और calisthetic skills कर सकी तो वो नहीं हो पाती तो मैं इस review में यहीं करूँगा कि अगर आप एक pull up bar धूर रहे हो only pull ups करने के लिए तो यह pull up bar best है लेकिन अगर आप calisthetic skills सीखना चाहते हो मेरी तरह muscle up बगारा सीखना चाहते हो तो मैं आपको बिल्कुल ही recommend नहीं करूँगा कि आप यह pull up bar purchase करें क्योंकि यह pull up bar बिल्कुल भी काम बने ही ना आप इस पर muscle up कर सकते हो ना कुछ तो यही था honest review छोटा से review पसंद आए हो तो like किजेगा और channel पी नहीं हो तो subscribe जरूर किजेगा मिलते हैं जिली next video पे thank you so much for watching बाई बांकाई कट्ट शुखच कर माथ शूंच झाल स्थिभल वश्यो स्थिभल झाल